सुप्रीम कोट से प्रतिबंद के बावजूत बेखाओ बज़री माफिया लगातार चंबल नदी से खनन का कारे कर रहे हैं और इसी कड़ी में एक बार फिर से बज़री माफियाओं ने पुलिस पर फाइरिंग कर दी है इस उरान गोली लगने से पुलिस का एक जवान भी इसमें घायल हो गया है और इसे में साथी पुलिस कर्मियों ने घायल जवान को अस्पताल पहुँचाया जहां पर उसका इलाज जारी है वहीं पुलिस पर फाइरिंग करने की सूशना मिलने पर जिला पुलिस अधिक्षक अजे सिंग राठोड और अतिरिक्त पुलिस अधिक्षक राजेंदर वर्मा ने अस्पताल पहुँचकर पूरे मामले की जानकारी ली और साथी पुलिस अधिक्षक की आदेश पर कोब्रा पुलिस को आरोपियों की तलाश करने के लिए रवाना किया गया है आपको बताते कि धौलपुर में बेखौफ बजरी माफियाओं ने कुछ दिनों पहले जिला पुलिस अधिक्षक की गाड़ी पर भी पत्राओ और फाइरिंग की थी और जिसके बाद से आए दिन बजरी माफिया और पुलिस के बीच फाइरिंग की घटनाएं सामने आ रही है अब इसके फाइर की है इसके सोल्डर में बोली लगी है राइट सोल्डर में तब यह उपरेशन इसका करा दिया गया है अभी इस्तिती खत्रे के बाहर है बागी सब कानून निकार रह गई है